फटाक तीस सेकंड में खबरें डाउनलोड कीजिए Tak App.
Anupriya Patel ने कांग्रेस की किस बात के लिए तारीफ की है, हम ये बताएंगे और साथ साथ अंदर की खबर ये भी बताएंगे कि बीजेपी से अपना दल एस ने कितनी सीटें मांगी हैं। हम आपको ये भी दिखाएंगे कि प्रसपा और सपा यानी कि Shivpal Yadav और अखिलेश यादव के एक साथ होने के बाद Shivpal Yadav किस तरीके से गरजे हैं, बरसे हैं, लेकिन क्या हिदायत दी है ये भी जानिए। और साथ साथ ये देखिए कि समाजवादी पार्टी के करीबी कारोबारियों पर कहां कहां और छापे पड़ रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak और हम हाजिर हैं अपना न्यूज शो Aaj Ka UP लेकर। बीजेपी के सहयोगी दलों ने अब दबाव बनाना शुरू कर दिया है क्योंकि अब टिकट बंटवारे का वक्त आ रहा है। अपना दल एस जो कि लगातार बीजेपी का सहयोगी बना हुआ है, आज उसने दो बातें की। पहला, Anupriya Patel ने कांग्रेस पार्टी की तारीफ इस बात के लिए की कि वह महिलाओं को अब ज्यादा तवज्जो दे रही है। बनारस में आज Anupriya Patel थी और उन्होंने इस बात के लिए कांग्रेस की तारीफ की। क्या कहा है Anupriya Patel ने, सुनिए।
महिलाओं के आरक्षण की बात कही जा रही है, इसको लेकर आप क्या कहना चाह रही हैं?
देखिए, मेरी पार्टी का स्पष्ट मत है कि महिलाओं की प्रतिभागिता और प्रतिनिधित्व हमारे राजनीतिक व्यवस्था में बढ़ना चाहिए। चुने हुए प्रतिनिधियों की संख्या भी बढ़नी चाहिए। जहां तक कांग्रेस पार्टी की बात है तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगी, केवल उत्तर प्रदेश में नहीं बल्कि जहां कांग्रेस की सरकारें हैं वहां भी, और उत्तर प्रदेश के अलावा भी जिन राज्यों में चुनाव हैं वहां भी ये जो उनका विषय है उसको लेकर उन्होंने आगे बढ़ना चाहिए।
मैम, मिर्जापुर आपका संसदीय क्षेत्र रहा है, पूर्वांचल में खास पकड़ रही है अपना दल की, तो क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि अपना दल दो हज़ार सत्रह के मुकाबले दो हज़ार बाईस में ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी?
अभी मैंने आपसे कहा कि सीटों के बंटवारे के संबंध में हमारी वार्ता वार्ता जारी है और जब सीटों की संख्या स्पष्ट होगी तो निश्चित रूप से आपको भी
क्या उम्मीद?
Anupriya Patel ने बनारस में यह भी बताया कि बीजेपी के साथ बातचीत सीट बंटवारे को लेकर अंतिम दौर में है और जल्द ही इस पर फैसला हो जाएगा। लेकिन सूत्रों की माने तो इस बार अपना दल एस ने बीस से ज्यादा सीटों की मांग बीजेपी से की है और उसे उम्मीद है कि पिछले बार से कहीं ज्यादा सीटें उसे मिलेंगी। इस बार सहयोगी दल ज्यादा दबाव बना रहे हैं बीजेपी के ऊपर और बीजेपी के लिए इस बार सीटें ज्यादा बांटना मजबूरी भी लगता है। अब अगली खबर, Shivpal Yadav आज जसवंत नगर में थे अपनी गृह सीट पर और आज यहां पर उन्होंने प्रसपा और सपा का एक ज्वाइंट सम्मेलन रखा था। Shivpal Yadav समाजवादी पार्टी के साथ हाथ मिलाने के बाद आज पहली बार पब्लिक मंच से ये रैली कर रहे थे और उन्होंने अब एक तरीके से विलय के संकेत दे दिए हैं।
प्रसपा के इस मंच से बोलते हुए उन्होंने अपनी मजबूरी भी जताई कि वो चाहते थे कि सौ सीटों पर चुनाव लड़ें, लेकिन अब सब कुछ अखिलेश के हवाले है। यानी अब अखिलेश यादव ही तय करें कि उन्हें कैसे जीतना है। उनकी पार्टी अब पूरी तरीके से उनके साथ खड़ी है। आप सुनिए क्या कह रहे हैं Shivpal Yadav. लेकिन एक बात साफ है कि अब सपा और प्रसपा यानी कि ये दोनों पार्टियां लगभग एक हो चुकी हैं और विलय मात्र औपचारिकता बची है। सुन लीजिए क्या कह रहे हैं Shivpal Yadav.
अब चुनाव का ज्यादा समय नहीं है, अब ये आपको लड़ना है। आपने कहा जो मैंने तो वादा पूरा कर दिया, हम लोग मिलकर के चुनाव लड़ेंगे। प्रगतिशील समाजवादी और समाजवादी पार्टी के लोग अब मिलकर के चुनाव लड़ेंगे। हमने तो तय कर लिया है, मैंने तो अखिलेश यादव को नेता मान लिया है, मैंने तो कह दिया है कि अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बने। अब जिम्मेदारी तो आपकी बनाने की है। वैसे तो हम चाहते तो हमारे पास हमारे प्रत्याशी में सौ प्रत्याशी भी लड़ा सकता था, लेकिन अब मैंने तो अखिलेश यादव से कह दिया है, मैं सुझाव जरूर देंगे, हमने अपनी बात जरूर बताएंगे, लेकिन फैसला आपको करना है, सरकार आपको बनानी है, मुख्यमंत्री आपको बनना है। जिसे भी टिकट दे दें, हम तो इस चुनाव में कहेंगे जिसको भी टिकट दे दें अखिलेश यादव, हम अपनी बात जरूर रखेंगे, लेकिन फैसला आपको करना है।
उत्तर प्रदेश में लगातार इनकम टैक्स और जी एस टी के छापों का दौर जारी है। बताया ये जा रहा है कि ज्यादातर छापे उन लोगों पर पड़ रहे हैं जो कि समाजवादी पार्टी के करीबी व्यवसायी हैं। अजय चौधरी जो कि बिल्डर थे, उनके घर पर रेड अभी भी चल रही है। वहीं दूसरी तरफ अब आगरा और फर्रुखाबाद में भी I T और जी एस टी की रेड दिखाई दे रही है। आगरा में चार बड़े जूता कारोबारियों के यहां इस वक्त भी इनकम टैक्स का रेड चल रहा है और तकरीबन तीस घंटे होने को हैं जब ये रेड जारी है। मन्नू अलग, मानसी चंद्रा, विजय आहूजा और रूबी सहगल, ये चार वो नाम हैं बड़े जूता कारोबारी जिन पर इनकम टैक्स का छापा जिनके घरों पर चल रहा है। और बताया ये जा रहा है कि मन्नू अलग समाजवादी पार्टी से बेहद करीबी व्यवसायी थे। इसके अलावा हाजी तारिक सेठ जो कि फर्रुखाबाद के हैं, फ्लोर मिल साथ साथ आ, उनका कोल्ड स्टोरेज है, उनके इस इन ठिकानों पर भी जी एस टी के छापे चल रहे हैं।
हाजी तारिक सेठ समाजवादी पार्टी से कैंडिडेट भी रह चुके हैं और समाजवादी पार्टी के करीबी भी हैं। ऐसे में ये जो छापे इस वक्त पिछले दो तीन दिनों से चल रहे हैं, ये सब समाजवादी पार्टी के करीबी लोग बताए जा रहे हैं। फिलहाल इन छापों से कितना मिला है, कहां कितनी गलतियां मिली हैं, फिलहाल इसकी जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन ताबड़तोड़ छापे जारी हैं। तो ये था Aaj Ka UP. हम फिर हाजिर होंगे, तब तक आप देखते रहिए UP Tak.